तो आज मैं आपको सुनाओगी स्टोरी नंबर 10 इस स्टोरी का नाम है लंबे बाल काले लंबे घने बाल यह आपको बसंद है ठीक है तो फिर मैं आपको यही सुनाती हूँ आज तो एक दिन अमिक लड़की होती है जो अपनी सौतेली मा के साथ रहती है वो मा अच्छी नहीं होती है और वो जो लड़की होती है उसके एक बहन भी होती है उसके बहुत अच्छे बाल होते हैं, काले, लंबे और घने बाल, फिर जो लड़की होती है, उसका नाम होता है मीना, मीना, मीना टकली होती है, उसके बाल नहीं होते है, वो एक लड़की होती है, उसके बाल नहीं होते है, इस वज़े से उसके साथ कोई शादी ही नहीं करता ह अब सबको तो पता ही होगा ना इससे उसको काम लगाती रहती थी तो इस वज़े से वह एक दिन गुसा हो गई और घर चोड़ के चाली थी उसको तो पता होता है कि मुझे पता है तुम्हारे पास बाल नहीं है इसलिए तुम रो रही हो ला तो फिर मुझे हाँ पर मैं इसुर्छ क्या करूँ कोई मुझसे शाजी भी ने करता और ओपर से मेरी सौतेली मा वोलती है कनगी ले जाओ ऑप इस्से तो झांगा करना और फिर देखना जा एसका कमाल तो फिर वो तो सुचती है कि क्या मैं भी या बिन्ह बालो कि का यहां करूगी पर तो भी वह ऐसा जैसे घुमाती है और उसके पास बाल आ जाते है बहुत सारे एक साइड फिर वह दूसरे साइड गुमाती है वहाँ पर भी बहुत सारे बाल आ जाते है ऐसे वह पूरे अपने सर में कंगी गुमाती है जिससे उसके लंबे और गने और काले काले बाल आ जा तो वो बूलती है क्या टकली है फिर ये कंगी है पिर आज तक मैंने कभी भी लकडी कें गभी देखी नहीं है ऐसा वो सुचती है और वो उसको पीट पे खुजली करती है जैसे वो पीट पे खुजली करती है फिर वो सुचती है वा कितनी अच्छी खुजली होती है फिर वो हाथ पे भी करती है दूसरे हाथ पे भी कर लेती है और फिर उसको जाला भी कुजली होती है वहां बस अब पे क नी बिए खिरे चलो जाते हैं दिखने लग जाती है और फिर रोच रादार के बाच वाति उसके बहुत है तो श्कान 2 सब्सक्रादी हो ते लादक्रा भी आता है अर फिर चादा के बाट्टी रहते है ना झाल झाल झाल